Hello dear students, आज के वीडियो में हम differentiation का एक बहुत ज़्यादा important topic discuss करने वाले हैं इस topic से बहुत ज़्यादा सभभवना है कि आपका section B में 6 marks का equation बनेगा हो सकता है कि section C में 10 marks का भी बन जाए तो इसे आपको बहुत ध्यान से सीखना है इसके लिए आपको previous videos को अगर आपने देखा है तो कुछ standard limits मैंने बताई थी वहाँ पर उन में से जो formula यहाँ पर use होने वाले हैं यह 4 formula इनको मैं यहाँ पर को आप अपनी screen पर देख सकते हैं यह आपको learn करनी होंगी यह formula अगर आप learn कर लेते हैं तब आप आप आपकलन का प्रत्रम सिधान यानि की first principle of differentiation इस पर basic questions कर पाएंगे एक बात और बतादूं की जैसा की लग रहा है कि मार्च में आप लोगों के exam हो सकते हैं तो उस हिसाब से हम थोड़ा सा अपने syllabus को जल्दी cover करने की कोशिस करेंगे first unit हमारी complete हो चुकी है हर topic हमने उस पर किया है और fourth unit हम लोग कर रहे है differentiation ये भी बहुत important unit है जिससे 35 marks का बनता है हम अपने learning को थोड़ा सा exam oriented रखते हुए important topics को पहले cover कर लेंगे और बाद में अगर समय मिला तो फिर हम बज़े हुए topics भी discuss करेंगे तो आज का topic है हमारा अवकर इनका प्रतम सिधान्त यानि first principle of differentiation 11th और 12th class में आप लोगों ने पढ़ा है अगर आप maths पढ़कर आए हैं otherwise आप लोगों के लिए new हैं लेकिन आपको इसे बहुत अच्छी तरह से सीख लेना है तो चार limits की में बात करूंगी पहली है standard limits मानक सीमा है तो limit x tends to a x की पावर n minus a की पावर n upon x minus a इसकी value जहां पर भी आपको इस तरह का दिखाई देता है इसकी value होती है n a की पावर n minus 1 तो ऐसा कहीं पर दिखाई दे इस type का similar questions भी हमने पिछले वीडियो में किये थे मैं दोनों वीडियो का link दाल दूगी जो इससे related है आप देख सकते है description box में तो उसकी value हम direct रख सकते है n a की पावर n minus 1 बाकी तीन जो important limits है सभी में x tends to 0 है जबकि इसमें x tends to a था यह exponential function के लिए है e की पावर x minus 1 upon x equal to 1 है sin x upon x अगर कहीं पर आता है यह भी 1 है और 10x upon x आता है तो यह भी 1 है तो यह तीनों limits तीनों में x की limit tend कर रही है 0 को और equal to में answer आ रहा है 1 यह दोनों तो लगभग एक जैसे ही है sin और 10 के rules अकसर एक जैसे रहते है तो यह चार limits अगर आपको आती है तो फिर आप आवकलन के प्रथम सिधान पर based question कर सकते है तो सबसे पहले बात कर लेते हैं आवकलन का प्रथम सिधान क्या होता है दिखिए basic concept जो है वही है first principle of differentiation मैंने आपको बताय था कि अगर कोई फलन है y equal to fx इसका मतलब y x के terms में आपको given हुआ जैसे y equal to sin x y equal to x square इस तरह कोई function आपको given होगा तो आप जानते हैं कि जैसे ही आप x को change करेंगे x को मान लीजे आपने change करके लिख दिया x plus h पहले x थी उसमें कुछ add कर दिया new value आपकी बन गई x plus h तो इसी इस time पे जो y था या फिर हम कह सकते हैं fx fx change होकर बन गया है fx plus h ठीक है अगर हम इस value को x1 कहें ये वाली जो value थी x की पहले वाली x1 और जो बादवाली value y वो x2 ये y की पहली वाली value y1 और ये बादवाली value y2 तो अवकलन क्या होता है बता है था मैंने आपको मैंने कहा था कि rate of change in y y में परिवर्तन की दर तो y में कितना परिवर्तन हो रहा है y1 से y2 बन गया है यानि अगर आप change कितना हुआ देखना चाहेंगे तो बादवाली value में से पहली वाली value को minus कर देंगे y2 minus y1 इसी तरह से x में जो change हुआ है पहले x1 था अब x2 हो गया है तो change आजाएगा बादवाली value minus पहले वाली value यानि कि x2 minus x1 तो यही जो rate of change होता है y में परिवर्तन अब बटे x में परिवर्तन इसे हम कहते हैं dy by dx या फिर derivative या फिर अवकलज कई जगह पर इसे f dash x से भी represent किया जाता है आगे आप पढ़ेंगे इसको capital d y इन दोनों तरीकों से भी से represent किया जाता है तो यह सभी first derivative या प्रथम अवकलज को दिखाते हैं और derivative को find करने की जो method होती है अवकलज को ग्याद करने की विदी उसे अवकलन या differentiation कहते हैं और यह सभी हम differentiation आगे detail में पढ़ने वाले हैं लेकिन एक important चीज होती है कि यह जो change है बहुत छोटा होना जाए काफी detail में हमने इसे पहले discuss किया है यह change बहुत छोटा होना जाए यानि h लगबग 0 के equal होना जाए 0 नहीं होगा exact लेकिन 0 को tend करेगा तो limit h tends to होना चाहिए 0 अब देखें y2 क्या बन जाएगा हमारा limit h tends to 0 y2 का अर्थ हो गया है यह यह वाली value y2 थी fx plus h minus y1 यानि की fx upon x2 अब x2 क्या था यह था x plus h minus x1 x1 का मतलब कितना आगया x तो यहाँ पर आप देख रहे है x से x कैंसल हो जाएगा और dyy dx equal to आपका बन जाएगा limit h tends to 0 fx plus h minus fx upon h तो यही जो formula है यही formula कहलाता है अवकलन का प्रथम सिधान्द यानि की first principle of differentiation आगे जो भी questions आप करने वाले हैं उसमें आप first principle से कुछ फलनों का अवकलन ज्याद करने वाले हैं derivative find करने वाले हैं वो आपको ऐसा formula भी learn करने हैं जिनके base पर आप आगे की exercise करेंगे इस exercise में हम इस formula की help से कुछ special functions का differentiation सीखने वाले हैं तो इसे याद करना आपके लिए विल्कुल भी मुश्किल नहीं है और ये चारो standard limits सीख लेते हैं तो 6 marks या फिर 10 marks का question आपका बहुत असानी से बन जाएगा तो देखते हैं आप कैसे हम इसे questions में use करेंगे तो आप अपनी screen पर देख रहे हैं सबसे पहले जो भी फलन जो भी function आपको given है आप माल लेंगे इसको fx तो आप ले लेंगे fx या फिर y भी आप लिख सकते हैं y और fx एक ही बात है y equal to fx होता है तो fx equal to sin x पहला step जो भी आपका function था उसे fx आप लेंगे ठीक है अब इसके बार आउकलन का जो प्रथम सिधानत होता है उसका formula क्या होता है अभी मैंने आपको बताया dy by dx equal to limit h tends to 0 fx plus h minus fx upon h इस formula को आपको अपने mind में अच्छी तरह से बिठा लेना है तो यहाँ पर हमें एक तो fx की जरूरत पढ़ दी है एक fx plus h की जरूरत पढ़ दी है fx हमने लिख लिया तो अब हमें किसकी आविशक्ता है fx plus h की तो fx plus h कैसे आएगा जहां पर भी x आ रहा है उसकी जगह पर x plus h रख देना है हमें rhs में तो sin x आ रहा था तो x की जगह हम रख देंगे x plus h इसे हम bracket में रखेंगे क्योंकि यह sin का angle है तो पूरा angle हमें एक साथ लिखना होगा sin x plus h तो अब यहां हमें value रखनी है देखे क्या हो जाएगा अब हम लिखेंगे alkaline के प्रथम सिधान्त के अनुसार प्रिया फिर आप लिख सकते है according to first principle of differentiation तो alkaline के प्रथम सिधान्त के अनुसार क्या हो जाएगा यह formula जो आपको learn करना है जो हमने अभी सीखा भी की कैसे आता है तो यहां पर को आप value रखेंगे limit h tends to 0 f x plus h की जगह पर आपका आएगा sin x plus h यहां से value रख दी minus f x है f x की जगह पर आपको value रखनी है sin x upon h ठीक हो गया थोड़ा सा यहां पर trigonometry का भी use होगा तो ज़रूरी है कि आपको trigonometry के यह formula भी learn होँ अगर नहीं है अभी आपने trigonometry नहीं पढ़ी है तो आपके लिए यह formula learn करना भी एक काम extra इसमें होगा तो यहां पर देखिए sin a minus sin b type का बन रहा है और इसके लिए trigonometry में एक formula होता है sin a minus sin b equals to होता है 2 cos a plus b upon 2 sin a minus b upon 2 तो यह formula हमें यहां use करना है यह पहला वाला angle जो है यह हमारा a बन गया दूसरा वाला angle यानि x बन गया हमारा b तो देखिए अब यहां पर क्या होगा यहां पर हम जब formula use करेंगे तो यह हमारा बन जाएगा limit h times to 0 आप यहां पर देख सकते है अगर आप h की direct limit रखेंगे न तो sin x plus 0 sin x minus sin x sin x से sin x कर जाएगा 0 upon में h रखेंगे तो फिर से 0 तो यह आपकी एक 0 upon 0 वाली form आएगी तो इसका मतलब है मैंने आपको बताय था जब भी ऐसी form आई तो हमें कोई formula कोई दूसरे तरीके इस्तिमाल करने होते है जिससे ए form हमारी हट जाए तो इसी वज़े से हम यहाँ पर sin a minus sin b का formula यूज़ करेंगे तो sin a minus sin b का यह formula है यहाँ पर हमारा आजाएगा 2 cos a plus b a यानिकी x plus h plus b b यानिकी x upon 2 into है sin a minus b a क्या है हमारा x plus h minus b है हमारा x upon 2 तो यह उपर numerator यानि अंश में हमने यह formula यूज़ कर दिया ठीक है upon जो नीचे है हमारा क्या h यह ऐसा ही रहेगा अब यहाँ पर आप देख रहे है x से x कैंसल हो जाएगा अभी भी अगर आप 0 रखते हैं direct तो यहाँ पर इसमें तो ठीक है 0 रखने से h की जिगह पर अगर आप 0 रखते हैं तो cos 2x upon 2 cos x बनेगा लेकिन यहाँ पर अगर आप h की जिगह 0 रखते हैं तो sin 0 upon 2 यानि कि sin 0 sin 0 की value होती है 0 और upon में h भी आ रहा है 0 तो यह again आपका बन रहा है 0 upon 0 वाली form इसका मतलब अभी आपको और कुछ करने की जरूरत है तो मैंने का यहाँ पर दिक्कत नहीं होने वाली है h में 0 रखने से x plus 0 plus x यानि 2x upon 2 यानि cos x बनेगा तो जिसकी वज़े से दिक्कत नहीं हो रही है मैं उसे बाहर निकाल लेती हूँ मैं लिखूंगी limit h tends to 0 2 cos x plus h plus x upon 2 इन दोनों की वज़े से दिक्कत थी तो मैं इने अलग लिख दूंगी यहाँ पर मेरा वज़िया था sin h upon 2 upon नीचे है h तो मैं यहाँ पर limit को again लिख देती हूँ फिर से लिख देती हूँ limit h tends to 0 limit को आप कितनी बार भी लिख सकते हैं यहाँ पर लिखा क्योंकि h आ रहा था इधर भी लिख देते हैं क्योंकि यहाँ पर limit लिखने से मेरा formula similar बन रहा है देखिए अभी जो मैंने आपको पिछली question में बताया था पिछले page में बताया था limit theta tends to 0 sin theta upon theta equals to 1 अभी exact नहीं बना तो देखो यहाँ पर हमें इन तीनों को same करना है जो angle है यानि h upon 2 को आप सबसे पहले देखेंगे ऐसा ही आपको बनाना है इन दोनों को तो इसके लिए मैं क्या करूँगी पहले वाले में तो मैं direct limit रख देती हूँ अगर मैं पहले वाले में direct limit रख दूँ पहले वाले में direct limit रख दूँगी क्योंकि इसकी वज़े से कोई दिक्कत नहीं हो रही है limit रख दूँगी यानि कि आप मुझे यहाँ पर लिखने की जरुवत नहीं है मैं लिखूँगी 2 cos यहाँ पर h की जगर पर रिख दूँगी 0 x प्लस 0 प्लस x अपॉन 2 यह अलग पार्ट लीज़े आप पहला वाला अलग है आप दूसरे वाले को consider कीज़े यहाँ पर क्या होगा limit मैंने कहा मुझे h अपॉन 2 चाहिए देखे अगर मैं दोनों साइड h 2 से डिवाइड करती हूँ तो यह तो मेरा बन जाएगा h upon 2 tends to 0 upon 2 0 को आप किसी भी नंबर से डिवाइड करें तो 0 ही आएगा तो यहाँ पर बन गया h upon 2 अच्छे यहाँ पर क्या होगा sin h upon 2 यह ठीक था upon अब जो नीचे है h इसे भी मुझे h upon 2 बनाना है यह तीनों सेम होने थे तो इसे h upon 2 बनाऊंगी तो देखे मैंने 2 से डिवाइड किया और 2 से मल्टिप्लाई कर देती हूँ ऐसा करने से मेरा question नहीं बद लेगा 2 से 2 cancel होगा और सब पहला जैसा ही question यह बन जाएगा तो यहाँ पर को दोनों साइड 2 से डिवाइड करके h upon 2 बनाऊंगी यहाँ पर 2 से डिवाइड और 2 से मल्टिप्लाई किया तो अब मेरी यह वाली जो limit है यह यह पूरी limit इसकी जगह हम यह formula अप्लाई कर सकते है limit theta tends to 0 sin theta upon theta equals to 1 यहाँ theta equals to h upon 2 आ रहा है तो ऐसा करने से क्या हो जाएगा देखो हमारा यह बन जाएगा 2 cos यहाँ पर x plus x हो गया 2x upon 2 यह पूरा मेरा बन गया into 1 एक यह upon में 2 बचा हुआ था upon 2 तो यह तो 2 से 2 cancel हो गया और यहाँ पर 2 से 2 cancel हो गया तो यह मेरा बज़िया cos x तो इस तरह से जो आपने first principle से निकाला dy by dx या फिर y का मतलब यह sin x इसे हम f dash x भी लिख सकते हैं f dash x लिखें या फिर dy by dx लिखें y की जेगा पर क्या था हमारा sin x sin x तो that means sin x का जो differentiation आ गया dy by dx of sin x वो कितना आ गया cos x आ गया तो यह हमारा first principle से sin x का differentiation आ गया cos x अब exam में यह first principle से कीजे लिखा है तो आपको यह पूरा करना है और किसी question में direct इस्तिमाल होता है कहीं पर sin x का differentiation तो आप formula यूज करेंगे और sin x का अवकलन लिखतेंगे cos x तो इसी तरह का equation और हम देखेंगे तो एक similar question मैंने ले लिया है e की पावर x का प्रथम सिधान से अवकलन कीजे तो देखे इसका हम कैसे करेंगे आपको मैंने बताया कि जो अवकलन का प्रथम सिधान थै उसका formula आपको learn करना है जिसे आप f dash x भी लिख सकते हैं या फिर dy by dx भी लिख सकते हैं इसके लिए आपका formula है limit h tends to 0 f x plus h minus f x upon h तो यह formula आपको इस्तिमाल करना है तो यहाँ पर आपका क्या क्या आ रहा है एक तो f x plus h आ रहा है एक f x आ रहा है तो सबसे पहले जो function आपको given है इसे आप माल लेंगे माना let f x equal to e की power x चीक है अब दूसरा हमें क्या चाहिए f x plus h f x plus h कितना आएगा मैंने कहा जहाँ पर भी x आ रहा है वहाँ पर x plus h रख देना है तो यहाँ भी e की power जहाँ x आ रहा है वहाँ पर हम रख देंगे x plus h बस अब हमें यह values रख देनी है यहाँ पर तो dy by dx equal to अब क्या करेंगे limit h tends to 0 f x plus h यानि की e की power x plus h minus f x यानि की e की power x upon h ठीक हो गया अब क्या करेंगे limit h tends to 0 यहाँ पर e की power x plus h को मैं क्या लिख सकती हूं e की power x into e की power h क्योंकि आप जानते हैं जब भी base same होते हैं तो power add हो जाती है into में तो इन दोनों के आधार समाने बीच में into का sign है इसका मतला अगर हम solve करेंगे तो e की power x plus h आ जाएगा तो e की power x plus h को मैंने break कर दिया है इस तरह से माइनस यह ऐसे ही रहेगा e की power x अपॉन यह ऐसे ही रहेगा h तो यह आपका बन गया limit h tends to 0 इन दोनों से आप कॉमल लेंगे e की power x तो यहाँ पर बचेगा e की power h minus 1 अपॉन h तो यहाँ अब क्या करेंगे देखें यह h की limit है यहाँ पर जो e की power x आ रहा है इसमें h कहीं पर नहीं आ रहा है इस वाले part में तो मैं इसे limit से बाहर लिख दूँग e की power x अंदर मेरा आ गया limit h tends to 0 e की power h minus 1 upon h तो अभी मैंने e की power x तो यह हो गया अभी मैंने आपको standard limits में बताय था जो शुरू में हमने formula लिखे थे मैंने आपको बताय था कि limit x tends to 0 e की power x minus 1 upon x इसकी value होती है 1 तो यहाँ पर को इसकी value हम put कर देंगे into 1 यानि कि इन दोनों को multiply करके हमारा आगया e की power x तो यह हमारा आगया dy by dx या फिर हम लिख सकते हैं d by dx y की जगह पर क्या मानत हमने fx y या fx e की चीज होती है यानि e की power x तो equal to कितना आया answer हमारा e की power x तो यह first principle से आपने सीख लिया as a formula भी यह आपको learn कर लेना है और एक और बात ध्यान देनी है कि e की power x ऐसा अकेला फलन है जिससे differentiate करने के बात कोई परिवर्तन नहीं होता और वापस e की power x आ जाता है आगे आप second semester में सीखेंगे e की power x ऐसा फलन है जिसका integration भी e की power x ही होता है तो e की power x का differentiation भी e की power x होता है e की power x का integration भी e की power x होता है यह हम second semester में भी discuss करेंगे तो यह question मुझे बहुत important लग रहा है exam के हिसाब से आसान भी है आप अच्छी तरह से इसे सीखे एक और problem में discuss करने है third में ले लेती हूँ आपको करना है x की power n का अवकलन प्रथम सिध्धान से ठीक है x की power n का प्रथम सिध्धान से अवकलन कीजिए ठीक है यह सारे जो हम prove करें न इनहीं हम आगे as a formula याद भी करेंगे और आगे की question हमें इन formula को use करके ही solve करने हैं तो next मैंने लिया x की power n का प्रथम सिध्धान से अवकलन कीजिए तो सबसे पहले तो हम प्रथम सिध्धान होता क्या है वो लिख लेंगे प्रथम सिध्धान होता है हमारा dy by dx equal to limit h tends to 0 f x plus h minus f x upon h तो यहाँ पर आपको किन किन चीजों की जरूरत है f x की जरूरत है f x plus h की जरूरत है और h की जरूरत है तो सबसे पहले जो function था उसे हम माल लेंगे y भी कह सकते है या फिर f x या इसे हमने x की power n ले लिए जो फलन है उसको हम f x ले लेंगे या उसको हम y भी कहते है तो y equal to f x या x की power n हो गया अब हमें दूसरी क्या जरूरत है f x plus h की जरूरत है तो f x plus h का मतलब जहां भी x आया वहाँ पर आपको x plus h रख देना है की power n ठीक है अब हम निकालेंगे फिर now using the first principle प्रतम सिधान की अनुसार dy by dx equal to limit h tends to 0 f x plus h की जगह पर x plus h की power n minus f x f x की जगह पर x की power n upon h ठीक हो गया अब देखे यहाँ पर आपको थोड़ा सा intelligence का use करना है और हम यहाँ पर जो formula use करने वाले है वो है limit x tends to a x की power n minus a की power n upon x minus a equals to n a की power n minus 1 तो यह formula जो मैंने आपको शुरू में जो चार formula लिखाए थे standard limits के उसमें first formula यह था तो यहाँ पर देखे इसी तरह का बन रहा है यह अगर मैं इसको x समझ लूँ तो x की power n minus इसकी जगह पर a है तो a की power n इस तरह का formula बन रहा है तो ध्यान से देखना जब आप इसको इससे compare करेंगे तो आप देखेंगे कि जहाँ पर x आ रहा है वहाँ पर अभी x plus h आ रहा है यहाँ पर हमारा x की power n आता था x plus h की power n आ रहा है और जहाँ पर a होता था वहाँ पर x आ रहा है यहाँ पर हमारा होता था a की power n और नीचे हमारा होता था x minus a तो similar उपर तो बन रहा है लेकिन नीचे यहाँ पर a minus a होना चाहिए ठीक है x minus a होता था, यानि कि this minus this, तो इसे मैं थोड़ा सा change करके लिखूंगी, देखो, कैसा लिखूंगी, इसे मैं लिखूंगी, limit h tends to 0, उपर बाला ऐसे ही रहने देतने, x plus h की power n, minus x की power n, अपॉन, इसे मैं क्या लिख सकती हूं, देखे, this minus this अगर मैं कर दू, x plus h minus x, तो आप देखेंगे, इससे ये cancel होगा, और वापस h ही बचेगा, तो h को ऐसा भी लिखा जा सकता है, अगर मैं ऐसा लिखूं, तो अब ये बिल्कुल इस form का बन जा रहा है, x की power n, minus a की power n, अपॉन, x minus a, जहां पर x की जगह पर है, x plus h, और a की जगह पर है, x, x की जगह पर होनी चाहिए, यहां पर हमारा आ रहा है, h, तो देखें, यहां पर मैं क्या change करूँगी, limit, मैं इस limit में दोनों साइड, x add करूँगी, यहां पर भी x plus कर दूँगी, यहां पर भी plus x कर दूँगी, तो x plus h tends to x plus 0, ऐसा करने से भी कोई फर्क नहीं परता, क्योंकि इस से ये cancel होगा, तो वापस h tends to 0 ही आएगा, तो यह भी important step था, जिसमें आपने दोनों साइड, x add कर दिया है, अंदर उपर आपका आगया, x plus h tends to, की power n, minus x की power n, upon x plus h minus x, आप क्या बन जाएगा है, limit, x plus h tends to x, और यह बन गया, आपका x plus h की power n, minus x की power n, upon x plus h minus x, ठीक है, तो अब हमारा बिल्कुल similar बन गया है, हमारी जो standard limit होती है, जो formula होता है, हमारा formula होता है, x की power n, minus a की power n, upon नीजे होता है, x minus a, और यहाँ पर होता है, x tends to a, तो x की जगह पर है x plus h, a की जगह पर है x, x minus a होता है, तो x plus h minus x, यहाँ पर होना चाहिए, x tends to a, तो इसके according x क्या है, x plus h, tends to होना चाहिए a, a इसके according क्या है, x, तो x plus h tends to x होना चाहिए तो आप देख रहे हैं न, x plus h tends to x आ रहा है तो that means हमारा ये ठीक बन गया है तो इसे अब हम लिख सकते है limit इसको जब आप इससे कम यूज करेंगे इससे तो इसकी value हम लिख सकते है n a की power n minus 1 तो a की जगह पर अभी हमारा क्या है? तो ये आपका formula भी बन गया है और ये आपका 6 marks का question भी बन सकता है d y by dx यानि की d dx of y की जगह पर क्या? x की power n equal to n x की power n minus 1 तो इस तरह से आपको इस question को करना होगा वैसे exam में जो question पूछे जा रहे हैं वो sine पे, cos पे, e की power पे इस तरह के question ज़्यादा पूछे जा रहे है फिर भी मैंने आपको एक ये वाला question भी extra बता दिया पहले वाले दो ज़्यादा important है बाकी दो question में आपको homework दे रहे हूँ आप उनको solve कीजे कुछ और मिलती जुलती problems मैं आपको notes में provide करवा दूँगी इस topic को जरूर सीखे थोड़ी महनत जरूर करनी है इस पे लेकिन ये question आपको 6 marks का exam में पूछा जाना है तो आपको ये तो सीखना ही है ये दोनों questions है जो आपको homework में करने आप इने solve कीजिए मुझे answer बताईए comment box में बाद में मैं notes में आपको इनका solution भी provide करवा दूँगी कल से हम अपना elementary differentiation स्टार्ट करेंगे जो important है interesting है और आपको थोड़ा सा महनत करने पर बहुत अच्छा लगने वाला है तो मिलेंगे next video में thanks for watching the video